नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहद ही महतोपून जानकारी को ले करके आएए आज हम सभी गेंदे के फूल के फायदों को जानते हैं और गेंदे के बीज से होने वाले फायदों को जानते हैं क्योंकि गें बुभी बहुत ही अच्छी होती है गेंदे के फूल को पूजा करते समय भगवान पर भी अर्पित किया जाता है इसके अलावा यह फूल और शधिक गुनों से भी भरपूर होता है इसलिए इसे त्वचा के उपचार में उपयोग किया जाता है गेंदे में कई प्रकार के तत जैसे केरोटिनोएड, गलाइकोसाइड, गंध तेल, फ्लावोनोइड तथा एस्टेरोल्स होते हैं जो त्वचा के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं केलेंडूला का साबून, केलेंडूला टी और माउथ वोश इत्यादी बाजार में आसानी से मिल जाते हैं गेंदे के फूल में घाव भरने की शमता होने के साथ दर्द दूर करने के गुण भी होते हैं केलेंडूला कहने से मेरा मतलब है इसमें कि गेंदे के फूल ये ध्यान रखें आप गेंदे के फूल का उप्योग जोरियों के लिए सबसे फायदे मंद होता है उम्र बढ़ने के साथ लगते हैं तथा नई कोशिकाएं बहुत कम मात्रा में बनती हैं इससे त्वचा लटकने लगती है इसका सबसे पहले असर चेहरे की त्वचा पर दिखाई देता है इसके तेल या क्रीम को जूरियों वाली त्वचा पर लगाने से जूरिया हट जाती हैं गेंदे के फूल म फाइटो कांस्टीन टुएंट्स होता है जो एंटी एजिंग की प्रक्रिया को धीमा करता है गेंदा उत्तक के पुनह निर्मार में अच्छी भूमी का निभाता है जिससे जूरियों से निजात मिल जाती है इसके अलावा ये मुहासों को भी दूर भगाता है आपकी तवचा पर मुहासों के कारण तवचा के रोम छिद्र खुल जाते हैं और इसमें से निकलने वाला तेल धूल मिट्टी के साथ मिलकर चेहरे पर मुहासे निकलने का कारण होता है कई बार इन मुहासों के कारण जलन और दर्द दोनों महसूस होते हैं केलेंडूला का तेल दाग धब के उपचार में मदद करता है इसमें इंटी फंगल के गुन होते हैं जो दाग धब्बे को हटाने में मदद करती है चेहरे के मुहासे पर केलेंडूला का तेल यूक्त क्रीम लगाने से मुहासे दूर हो जाते हैं यह त्वचा में कोलेजोन के अस्तर को बढ़ाता है तथा दा चेहरे पर मालिश करना त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है यदि आप इसके तेल से नियमित रूप से अपने चेहरे पर मालिश करते हैं तो त्वचा में रक्त का संचार बढ़ता है और आपकी त्वचा का रंगत निखरने लगेगा इसके अलावा मैंने आपको पह उन्जोरी होने या कमी होने की वजह से कई लोग माबाप नहीं बन पाते हैं खास करके पापा नहीं बन पाते हैं तो इसके लिए ये सबसे अच्छी दवा के रूप में कारे करता है इसके लिए आपको क्या करना होगा इस पर ध्यान दीजे शरीर में सक्ति तथा विरे की मात मात्रा बढ़ाने के लिए एक चम्मच गेंदे के बीज और इतनी ही मात्रा में मिश्री मिला कर एक कप दूध के साथ सुबह शाम प्रती दिन सेवन कीजिए इससे आपके पौरुष शक्ति में व्रिद्धी होगी तथा आपकी शारीरिक शक्ति बढ़ेगी केलेंडूला फू इक्तियादी होते हैं जो नेत्र रोग और अंधापन को रोकने में मदद करती है गिन्दा आखों के लिए एंटिसेप्टिक का कारे करती है इसके रश से लाल पीडा दायक आखों को धोने से आखों में बहुत फायदा होता है गिन्दा फूल के फायदे घाव को भरने में भी अतुलनिय हैं केलेंडूला के तेल में इंटी सेप्टिक और इंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं जब हम घाव या जले पर गेंदे के तेल का उपयोग करते हैं तो यह घाव को असानी से भर देता है केलेंडूला के फूलों से बनी क्रीम को घाव या जले को ठीक करने क लिए उपयोग कर सकते हैं केलेंडूला से बनी हुई क्रीम घाव को जल्दी भरने में मदद करती है यदि आपको किसी कीड़े ने काट लिया है तो आप केलेंडूला का तेल या क्रीम लगाएं यह आपको फायदा देगा गिंदे के फूल के फायदों में से एक है कि पाचन स समस्या को दूर करता है और आपके पाचन को तंदुरूस्त करता है इसका सेवन करने से पाचन से जुड़ी कई बिमारीओं से निजात मिल जाती है और यह पेट को काफी फायदा पहुँचाता है कई बार खाने की अन्यमित्ता और फास्ट फूर्ट खाने से पेट में कई तरह की समस्याएं हो जाती हैं जिसके कारण व्यक्ति को परेशान होना पड़ता है गेंदे के उपयोग से कब्ज की समस्या दूर होती है जिगर और पिताशय डिटोक्सिफाई करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है यदि आपके पेट में दर्द है तो इसका सेवन करने से पेट के दर्द से रहत मिलती है आपके पेट में एसी डिटी या अपच की समस्याएं होने पर इसका सेवन करें इन समस्याओं में यह बहुत ही फायदेमंद होता है यह चया पचय क्रिया के द्वारा शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकाल देता है इसके करीर के किसी हिस्से में सूजन आ गई हो तो इसकी पंखुडियों को पीश कर सूजन पर लगाने से सूजन खत्म हो जाती है तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए गिंदा फूल से होने वाले हायदों से जुड़ी होई जानकारियों को लेकर के उपस् कर दोस्तों